बच्चो आज हम पढ़ेंगे पार्ट नमबर 9 क्रिकेट के महानायक सचिन तंदुलकर वैसे तो हम सभी परिच्छी थें सचिन तंदुलकर से कि वो क्रिकेट से संबन्दित हैं और उन्होंने कितने अच्छी डंग से क्रिकेट खेला और भारत का नाम विस्प में अगरणी किया लेकिन आप क्रिकेट के अलावा भी अन्य खिलाडियों के बारे में पढ़ेंगे और जानने का प्रियास करेंगे कि उन्होंने देश के लिए क्या क्या किया है चलिए पार्ट शुरू करते हैं देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत लतन से सम्मानिन भारत के एक मात्र खिलाडी सचिन तैंदुलकर नई अदपी क्रिकेट को सदा के लिए अलविडा कह दिया है किन्तु आज भी सचिन तैंदुलकर का नाम सुद्धे ही बच्चे, बुड़े, जवान, सभी के चेहरे खिल उठते है क्रिकेट की चर्चा हो और सचिन का नाम ना आए ऐसा संभव नहीं सचिन और क्रिकेट प्राइम माना को एक दूसरे का प्राइम मान लिया गया है बच्चो पहली बात मैं आपको यह बता दूँ कि भारत जो भारत में दिया जाने आला सरवच्च पुरुसकार है उसको प्राप्त करने आले एक मात्रे खिलाड़ी सचिन तैंदुलकर है और इन्होंने क्रिकेट को अलविदा क्या दिया है किन्तु क्रिकेट का जब भी नाम आता है तो हम सचिन तैंदुलकर का नाम लेना नहीं मूलते चाय बच्चे बुड़े जवान कोई भी हो वो सचिन तैंदुलकर के नाम से क्या है परिचित है भाती क्रिकिट के महानायक मास्टर ब्लास्टर सचिन टैंदुलकर दुनिया के सर्वसिस्ट बले बाज माने जाते हैं बच्चो आपको ऑबात और बेपादा दू जैसे आप लोगों कोई निक नेम होते हैं वैसे ये सचिन टैंदुलकर को उनकी उत्करिस्ट प्रदर्सन के लिए मास्टर ब्लास्टर के नाम से भी जाना जाता है और ये दुनिया के सर्विस्ट बल्लेबाज माने जाते हैं उनकी सांदा, तक्नीक और चमतकारिक बल्लेबाजी को देखका लोग आश्चरी चकित रह जाते हैं भारत किया, दुनिया भर के क्रिकेट प्रेमी उनकी बल्लेबाजी का नजारा देखने को उस्थ रहते हैं हाँ, एक बात यहाँ ये भी जान लीजे बचो कि सचिन तैंदूलकर से जितने ज़्यादा आप परिचित हैं विस्प का हर बच्चा उनसे परिचित है क्योंकि वो इतने उत्करिस्ट बल्लेबास थे कि उनका नाम सुनते ही हर जगे कुछ साह एक उमंग दोड़ जाती है लिटिल मास्टर से चिन का जन्म 24 अप्रेल 1973 को मुंबई में हुआ एक नाम देखिए, पहला नाम उनको मास्टर ब्लास्टर पड़ा हमने दूसरा नाम उनको दिया गया है लिटिल मास्टर जिनका जन्म 24 अप्रेल 1973 को कहां पे हुआ था मुंबई में और इनके पिता प्रोफिसर अमेस तेंदुलकर मुंबई के कीर्थि कॉलेज में मराथी पड़ाते थे और मारजनी कोठारी पारते जीवन भीमा निगम में कारिरत थी तो यहाँ पे इनकी माता पिता के विसए में बताया गया है कि पिता जी क्या थे प्रोफिसर और माता जी इनकी पारते जीवन भीमा निगम एलाई से जिसे हम कहते हैं मैं कारे रख थी सचिन अपने भाई बहनों में सबसे छोटे थी उनके दादा ने मसूर संगीत का सचिन देव बर्मन के नाम पर ही पोते का नाम सचिन रखा देखें यहाँ पे अकिती आपको अच्छी बात जानने को मिली है सचिन का नाम नाम संगीत का अब कि सचिन देव बर्मन के नाम पर रखा किया है और किसने रखा उनके दादा ने साध इसलिए कर्केट और परिवार के अलावा सचिन को संगीत सबसे अधिक पसंदं है यहां पर बता दूमें आपको सचिन क्रिकेट से ही नहीं उसके लावा वो संगीज से भी प्रेम करते थे